जैहिन All Future Officers, कैसे हो आप सभी लोग, आयोप आप सभी लोग अच्छे होगे, खुब धुआधार तरीके से पढ़ाई चल लए होगी, क्योंकि प्रिलिम्स अपना है, बहुत नस्दीक, और नस्दीक तो है, हम लोग पढ़ाई भी खुब कर रहे हैं, क्योंकि 40-50 दिन अपने सीच की कर रहे हो, तो रन्नीती जो है, हर समय में कुछ ना कुछ अपने को दिमाग में समझ के चलना है, कि हम जो एक्जाम के लिए जा रहे हैं, वो एक्जाम है क्या मतलब है, मैं बेसिकली आपको बताना चाहता हूँ, कि आज का वीडियो अपना किस तरफ जाने वाला है, 2023 हम लोग कर रहे है टारगेट, 2021 में पैटरन कुछ अलग था, 2022 में पैटरन कुछ अलग था, मैंने दोनों दिया और मैंने दोनों कौलिफाई किया, मैं दोनों में सेलेक्टेड हूँ, इस वज़े से आज हम लोग कंपेर करेंगे, कि जो पैटरन पहले वाला था और जो 5-10 मिनिट लगेंगे, समझ लो, फायदा होगा आपका, ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग बात यही करने वाले हैं, कि भाई, फायदा है कि नुकसान है, तो अगर एक वर्ड में भाई सुनना है, तो फायदा है, ठीक है, कैसे है वो चीज हम आगे समझने वाले हैं, आप लो से जादा हम लोग क्या है, अपना आउटपुड ले पाएं, जो भी पैटर्न है, जो अभी 2022 में चेंज हुआ था पैटर्न, कि उन्होंने क्या किया, प्रिलिम्स को क्वालिफाई कर दिया, मेंस जो था, और टाइपिंग, जो की पहले क्या है, अलग होती थी, उसको एक जादा अच्छी चीच पहली बात तो यह हुई, मेरे हिसाब से, कि एसे खतम कर दिया, क्योंकि जब मैं 2021 दे रहा था, तो कहीं न कहीं एक डर होता था, डर यह होता था, कि मैं लिख के तो एसे में कुछ आओंगा, पता नहीं नंबर मिलेंगे या नहीं मिलेंगे, तो सबस अच्छी चीच जो हुई, वो यह कि एसे क्या है, खतम कर दिया, टाइपिंग को क्या किया, पहले क्या होता था, टाइपिंग जो था, वो कुछ पोस्ट के लिए क्या था, नहीं भी आती थी, तो चल जाता था, अभी ऐसा नहीं है, टाइपिंग हर पोस्ट के लिए क्या है mandatory है कुछ के लिए standard ज्यादा higher है मतलब आपकी typing speed अच्छी होनी चाहिए और कुछ रिलिम्स अभी जरूर है मेंस अभी नहीं है लेकिन हमें typing को जरूर 15-20 मिनट देना है यह पहला important चीज है इतना आपको देना है आपकी typing speed जब 15-20 पहुंच जाए उससे ऊपर थोड़ा हो जाए तो हाँ फिर मैं कह सकता हूं कि आप लास्ट के एक महीने तयारी करोगे तो हो जाएगी पर अभी से अगर आपकी typing speed पांच आ रही दस आ रही और फिर आप कह रहो कि मैं कर लूँगा तो भाई फिर वहां दिक्कत है ठीक है तो पहली चीज तो आप यह दिमाग में रखो दूसरा एक जो बड़ा बदलाव आया दूसरा बड़ा बदलाव यह आया कि पह English ही आता था अभी ऐसा नहीं है अभी अपने को चारो subject है मोटे मोटे सब्दों में मैं कहूं तो सीधा prelims का ही paper उठा के mains में रख दिया गया बस थोड़ा सा level का difference होगा number of question में difference होगा तो अभी हम इस चीज का फायदा कैसे उठाएं यही important चीज है कि जब slabus होता है कभी भी prelims और mains का same जैसे मैं बात करूँ UPSC अपना exam है तो UPSC exam में क्या होता है कि prelims और mains में जो चीजे आनी है level हो सकता है slabus अलग अलग हो सकता है पर subject सारे लगभग same होते है ठीक है optional आप जो लोगे वो बदल जाता है तो उससे फायदा क्या होता है कि जो लोग तैयारी सुरू क करते हैं और बाद में prelims के लिए पढ़ते हैं और उनका qualify होता है prelims mains की थोड़ी answer writing practice करते हैं और हो जाता है पर वहीं वो बच्चे जो prelims की तयारी करते हैं तो prelims तो हो सकता है वो निकाल लें पर वो mains फिर नहीं निकाल पाते हैं यही चीज बस हमें यहाँ ध्यान रखने स तो कि SSC GCs आप से exam ले रहा है मुझे तो लगता इतना ही समय आपको मिलेगा तीन महिने max to max आड़े तीन महिने चार में बाकी तो आगे की जैसी situation होगी जितना time extra मिलेगा वो तो अपने लिए benefit होगा bonus होगा लेकिन हमें अभी से mains को ही सोच के चलना है उसी level के आप question करो चा में जहें English हो math हो GS हो reasoning हो सबको हमें जो पढ़ना है वो किस हिसाब से पढ़ना है तो वो मेंस के हिसाब से पढ़ना है क्योंकि इस pattern का फायदा वही उठा पाएगा असल माइने में जो यह चीज समझ गया कि मेंस ही pre है मेंस की तयारी करो pre अपने आप qualify होगा qualify होगा क्योंकि marks आप चाहे 190 भी लियाओ फायदा कुछ नहीं होने वाला हाँ अगर AO अगयरा का paper आपको देना है क्योंकि AO की cut-off थोड़ी high जाती है तो बात अलग है फिर आपको pre के लिए बहुत अच्छे से पढ़ना पड़ेगा पर मैं कहूंगा प्री के लिए अभी आप mock daily दो यह मैं gs हो कुछ भी हो जैसे gs में mains में statement वाले question आए तो even अगर वो चीज भी है तो उसका भी आप धिहान रखो हमें जो अभी से पढ़ना हो gs को इसी हिसाब से पढ़ना है जिससे हमें mains के time दिक्कत ना हो और मैं ये video उनके लिए बना रहा हूँ मैंने क्या बोला future officers पहले बोल जिनको लगता है कि वो job लेंगे तो भाई आपको prelims को समझ गये mains को समझ गये क्योंकि मैंने दोनों दिया है 2022 के time मैंने pre के पहले क्योंकि मेरा पहले से ही 21 का जब मैं selected था तो मेरा slabus cover था result तब नहीं आया था लेकिन मुझे क्या है उस time तक mains दे चुका था तो मुझे पता होना है वो qualifying है और मैं तभी से GS पढ़ने लगा था कि pre के पहले मैं GS पढ़ता था कि mains के time फिर मैं math और reasoning तो हर टाइम हम revise कर सकते हैं तो यह चीज मैं समझा रहा हूं तो अभी आपको क्या दिमाग लगाना है जैसे GS है जो topic आपका week है बहुत लोगों का हो सकता है math week है तो म मेंस का जब दिमाग में रखोगे कि मेंस में कितना marks हमको लाना है उस हिसाब से आप अपना subject देखो हो सकता है बहुत लोगों का reasoning week हो तो अभी से उस पे ज़्यादा time दो प्रिलिम्स आपका अपने आप ही qualify हो जाएगा और हाँ बहुत सारे ऐसे लोग है जिनके मानलों 50-60 number आ रहे तो कोई फिर मतलब ही नहीं न भाई ठीक है तो तब उससे अच्छा आप 24 के लिए बहुत अच्छे से तैयारी करो बाकि मैं आपको देखो math के लिए मैं अगर बात करूं मैं आपको math पढ़ाता हूं तो math के लिए दो चीजे exam time के जरूरी होती practice और revision practice के लिए मैं मैं आपको mock solve करा रहा हूं आप जाके playlist देखो math by ayus sir playlist आपको मिल जाएगी वहाँ पर क्या है आप mock है practice के लिए और revision के लिए one shot series अभी जैसे कल आपको एक video मिलेगा वो video जो मिलेगा वो होगा percentage पे तो एक video में पूरा percentage cover 25 best question मैंने solve करवा दी उस video में वो video जो देख लेगा उतना वो दो भार वीडियो देख ले नहीं गलत होने वादा अब अस थोड़ी सी previous year question की practice कर ले ऐसे ही मैं सारे arithmetic advance के आपके एक एक chapter पूरा मतलब one shot series के through मैं क्या करूँगा एक video में पूरा chapter क्या है finish हो जाए तो मैं वही समझा रहा हूँ आपको कि उस हिसाब से तो मैं करता था कि GS का slabus cover हो जाए अच्छे से इसे GS में एक अच्छा ही score हो ठीक है और prelims में आए भी मेरे 30.5 marks जो GS में अपने आप में अच्छा ही score है मैंस में साहित 40 के आसपास marks है ठीक है तो इतना अगर marks कर लोगे आप तो GS भी आपका अच्छा हो जाएगा आप analyze करो बांकि जो वेने वीडियो बनाए है strategy वीडियो बार बार वीडियो बनाने का कोई मतलब नहीं उनी को जब भी doubt हुआ करे देख लिया करो यह question एक था student का मुझे नाम साहिद उसने call किया था इसान नाम है उसने call किया उसने पूंचा था तो मेरे यह दिमाग में था कि बांकी लोग को एक बार फिर से clarity मिली होगी और बाकी पढ़ाई में ध्यान दिये रहो वन सोट सीरीज देखो मौक सॉल करो और मिलेंगे आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद आफिसर्स बाई टेक केर